कृषि कानून बिल वापसी के बाद राजनीति एक बार फिर से गरमाने लगी है। BJP जहां एक तरफ ये कहने में लगी हुई है कि हम किसानों को नहीं समझा पाए, वहीं Congress का क्या कुछ इस पर कहना है, इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ Congress के वरिष्ठ neta और राज्यसभा सांसद हैं pradeep tamta जी। प्रदीप जी, क्या लगता है एक दिन में नरेंद्र मोदी ने सब कुछ बदल दिया, क्या लगता है किस लिए ये सब चीज़ें हुई?
देखिए, सब कुछ नहीं बदला है। ये तो नरेंद्र मोदी को देश की जनता को समझाना चाहिए कि जिन किसान बिलों को आप किसानों के हित में कह रहे थे और शुरुआती दिन से ही जब आप देश की संसद में लाए, लोकसभा में, राज्यसभा में, उस समय से ही Congress सहित अन्य प्रतिपक्ष ने इन तीनों बिलों को किसान विरोधी बताया था और उसके लिए राज्यसभा में आपको मालूम है नौ प्रतिपक्ष के Congress सहित नौ सांसदों को सस्पेंड किया गया और इतिहास में पहली बार उन्होंने रात भर वहाँ धरना भी दिया। तो उसी दिन से शुरुआत थी जब हमने मांग की थी कि इस पर विचार हो, इसको सेलेक्ट कमेटी में भेजा जाए। सरकार ने एक नहीं सुनी, पूरी उसने विचार किया, न पार्लियामेंट की कमेटी को भी भेजा गया, स्टैंडिंग कमेटी को, सेलेक्टेड कमेटी को, जिससे कि वो तमाम कानून के पक्ष में। और जैसी पा, बिल पास हुआ तो स्वाभाविक रूप से Congress जो किसान देश के संगठन थे वो उसके बेका उसके विरोध में सड़कों में उतर उतर आए। आज डेढ़ साल बाद, लगभग डेढ़ साल पूरा हो चुका है और एक साल लगभग kisan andolan का हो का भी पूरा हो चुका है। सात सौ से ज़्यादा किसानों ने हाँ, उस बिलों के विरोध में आंदोलन के अपनी शहादतें दे दी है। और आज अचानक जैसे रात में कभी मोदी प्रकट होते हैं, आज सुबह प्रकट हो गए। उन्होंने कहा कि मैं तीन किसान बिलों को वापस लेता हूँ और किसान अपने घर जाएं। सवाल प्रश्न था कि आपने इन तीन बिलों को क्यों किसानों के विरोध के बावजूद भी पास किया और क्यों नहीं सही समय पर इनको वापस लिया। और आज भी किसान मांग कर रहे हैं कि हम पार्लियामेंट का इंतज़ार करेंगे। और किसान तीन विरोधी साथों के साथ उनका जो महत्वपूर्ण सवाल है कि एमएसपी न्यूनतम सपोर्ट प्राइस जो है वो उस पर सरकार क्यों नहीं कानून एक्ट ला रही है। जब सरकार कह रही थी कि इन तीन बिलों का उस पर असर नहीं पड़ेगा तो किसानों की बड़ी मांग है कि एमएसपी को एक कानूनी दर्जा राज्यों की सरकारों के ऊपर न छोड़ करके इसको कानूनी दर्जा दिया जाए, पार्लियामेंट एक्ट बनाए। वो तो अभी भी क्या कहते हैं मांग मनी भी है। तो Congress ने शुरू से ही कहा था, rahul gandhi ने तो एक डेढ़ महीने पर कहा था इस दम्भी सरकार को, इस अहंकारी सरकार को ये बिल वापस लेने होंगे और आज सरकार ने वापस ले। और हम Congress किसानों के उस साथ में हैं कि जो उनका मिनिमम सपोर्ट प्राइस का की बात है कि उसमें सरकार पार्लियामेंट का सेशन स्टार्ट हो रहा है। पार्लियामेंट के सेशन में आप रिपेल के बिल के साथ साथ अगर मिनिमम सपोर्ट प्राइस का बिल लाते हैं तो Congress उसका समर्थन करेगी। हम किसानों के आंदोलन के साथ है। ये किसानों को अपने आंदोलन के बारे में तय करना है कि वो किस तरह से इन नए परिस्थितियों में आंदोलन को आगे जारी रखते हैं।
आपने rahul gandhi जी की बात करी कि उन्होंने कहा था कि सरकार ये बिल वापस लेगी, अब उनकी कल उनका ट्वीट पर वायरल भी हुई उनकी वीडियो, क्या लगता है एक बार फिर से उन्होंने पार्टी को आगे स्टैंड कर दिया?
नहीं, rahul gandhi ने शुरू से अपनी क्लियर कर स्टैंड ली थी कि ये जन विरोधी बिल है और उसके कारण लोकसभा में भी राज्यसभा में, में भी Congress वो स्टैंड इन तीनों बिलों के खिलाफ लिया था और हमने कहा इस पर व्यापक विचार विमर्श होना है, सेलेक्ट में जाना चाहिए। सरकार ने अपनी ब्रूट मेजोरिटी का उपयोग करते हुए बिना चर्चा के पास करने की कोशिश पास कराया और उसके बाद से फिर Congress पार्टी rahul gandhi जी के चाहे पंजाब में ट्रैक्टर यात्रा के माध्यम से पूरे पंजाब के अंदर किसानों के मूवमेंट के सपोर्ट में Congress पार्टी गई, पूरे देश में गई। आज फिर Congress राहुल, राहुल जी ने कहा है, Congress पार्टी ने मांग भी की है मिनिमम सपोर्ट प्राइस इसके लिए एक्ट की जो बिल की मांग है, एक्ट बनाने की मांग है, Congress उसके साथ खड़ी है। एक दूसरा कि अभी भी सरकार का रवैया दमन का रवैया नहीं है। लखीमपुर खीरी के मामले में, में जिन पर आरोप है केंद्रीय राज्य मंत्री पर, उनका उनके बेटे जेल में भी है, वो तो दबाव के कारण जेल में गए, अभी तो भी मंत्रिमंडल में वो बने हुए, उनको उनको बर्खास्त किया जाना चाहिए। और सबसे बड़ा अंतिम सवाल है सरकार की गलत नीतियों के कारण जिस बिल को आपने वापस लिया है, सात सौ से अधिक किसानों ने जो शहादत दी है, वो परिवार क्या कहते हैं, उनका निवाला छिन गया, क्या उनकी भरपाई भारत सरकार का कर्तव्य नहीं है? आपने तो उनसे एक संवेदना के स्वर भी कल प्रधानमंत्री ने किए हैं। तो इन सारी चीज़ों की आ, का उत्तर आ, देश की जनता को मिलना चाहिए और इसलिए rahul gandhi ने आ, देश के किसानों की उसी मांग को आगे आगे बढ़ाया है बढ़ाया है। और हम मान रहे हैं फिर भी आज कि देश के किसानों ने इस अहंकारी सरकार को ये बता दिया बता दिया है, अगर आप जनता के विरोध के बावजूद कानून पास करना चाहेंगे, आप भले ही पास कर लें, लेकिन जन विरोध के आगे आपके झुकना पड़ेगा।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और खुद कई BJP के नेता है, तमाम ऐसे नेता जो ये आज भी कह रहे हैं कि किसानों के हित का बिल था लेकिन हम उन्हें समझा नहीं पाए, तो हम क्या समझे, क्या वो अब भी अपने शब्दों पर बरकरार है?
ये लग रहा है जो किसान, मेरे ख्याल से जो किसान अभी भी वहाँ बैठे हुए हैं, क्योंकि किसी भी निगोशिएशन बिल का आंदोलन का एक परिणाम होता है कि सरकार और जो आंदोलनकारी के बीच में वार्ता होती है कि इनकी शर्तों पर हुआ है, तो अभी इस सारे मामले में कहीं भी किसानों की भावनाओं को, आंदोलन की मांगों को सरकार ने निगोशिएट बैठ करके उस पर एक राय बनाने की कोशिश नहीं की। तो इसलिए साफ दिख रहा है कि गतिरोध दूर नहीं हुआ है और केंद्र की सरकार सिर्फ और सिर्फ आने वाले पांच राज्यों के जो चुनाव में होने जा रहे हैं, उपचुनाव के neta नतीजों के परिणामस्वरूप वो चुनाव का डर और भय सता रहा है, तो किसानों को लगता है कहीं नए रूप में इस राज्यों के चुनाव के बाद वो नए स्वरूप में इन बिलों को ला सकती है। इसलिए भारत सरकार की के रवैये पर किसानों को अभी भी संदेह है।
प्रदीप जी, आखिरी सवाल, विंटर सेशन की शुरुआत होने वाली है उन आगामी उनतीस तारीख से, क्या किन मुद्दों के साथ आप लोग सेशन में जाएंगे?
ये सारे सवाल है पिछले एक डेढ़ साल से जो किसान आंदोलन का सवाल है, जो शहादतें हुई है, जो देश के अंदर क्या कहते हैं जो जगह जगह समाज के अन्य वर्गों पर, दलितों पर, अल्पसंख्यकों पर जो अत्याचार बढ़े हैं, जो आप पूरे पब्लिक सेक्टर को बेचने की तैयारी कर रहे हैं। कोरोना काल के दौरान आपने इतने लोगों की जानें चली गई, आज तक उनकी उनकी भरपाई नहीं, नहीं की। वो सारे सवाल जो अर्थव्यवस्था है चरमरा गई, लाखों करोड़ों लोग बेरोजगार हो गए, लाखों छोटी इंडस्ट्रियाँ तबाह हो गई। ये अर्थव्यवस्था की हालत, देश के अंदर रोजगार का, का सवाल और ये किसान आंदोलन, अन्य तमाम सवाल इस संसद के मुख्य मुद्दे रहेंगे जिस पर पूरा प्रतिपक्ष Congress चाहेगी कि उस पर सरकार विचार करे।
तो हमारे साथ राज्यसभा सांसद और Congress के वरिष्ठ neta Pradeep Tamta जी मौजूद थे, जिन्होंने साफ तौर पे बताया कि BJP इस मामले पर पूरे तरीके से हारती हुई नजर आई है और किसानों की एक बार फिर से जीत हुई है। वहीं BJP ये कहने में लगी हुई है कि किसानों के हित का बिल था, लेकिन सरकार उन्हें समझा नहीं पाई। हालांकि अब आने वाले जो संसदीय सत्र जो शुरू होगा विंटर सेशन, उसमें किस तरीके से सरकार और विपक्ष के बीच में बातचीत होगी और किस तरीके से इस बिल को रद्द किया जाएगा, ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। कैमरा पर्सन आर्यन के साथ मैं विशाल, धन्यवाद।